एक्ता में शक्ति एक बार नीले आस्मान में बहुत सारे कवो का एक जुन उड़ता हुआ जा रहा था उनमें से कुछ कवो ने देखा कि नीचे कुछ दाने भिखरे हुए है एक कवो ने कहा कि क्योना हम लोग नीचे चल कर दाने खाते है परन्तु उसमें से एक समझदार कववे ने कहा कि मुझे कुछ गडबर लग रही है हो सकता है कि वहाँ पर किसी ने जाल बिछा रखा हो परन्तु उन कववे ने उसकी बात नहीं मानी और सभी कववे नीचे जाकर दाना खाने लगे दाना खाने के बाद जैसे ही उन्होंने उड़ने की कोशिश की तो पाया की सभी कववे शिकारी के जाल में फस चुके थे सभी कववे बहुत परिशान हो गए बहुत देर तक कोशिश करने के बाद वहाँ हार मान गए वो अपने आप शिकारी के जाल से नहीं छूट पा रहे थे उन सभी कवों ने मिलकर फिर एक योजना बनाई कवों ने तै किया कि हम सभी मिलकर एक ही दिशा में उड़ने का प्रयत्न करते हैं और इस प्रकार एक से लेकर तीन की गिंती के बाल सभी कवों एक ही दिशा में उड़ना प्रार्ण करते हैं और देखते ही देखते पूरा जाल कवों के साथ उड़ गया इस प्रकार कवों ने अपनी समझदारी और सूजबूज के साथ अपनी जान बचाई तो बच्चों हमें इस कहानी से ये शिक्षा मिलती है कि हमेशा एक जुठ होकर और धैरे से काम करना चाहिए